Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। ये पैटर्न हमारा टू कलर में है। इस पैटर्न को आप बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आप इस पैटर्न को बेबी फ्रॉक, कैप, ब्लैंकेट आदि में भी अप्लाई कर सकते हैं। बन के देखिए बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने थ्री के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने टू फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बनाना है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है।
बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, पैटर्न की फर्स्ट रो में फर्स्ट कलर आएगा। तो देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। फ्रंट साइड से हमने फर्स्ट रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से अपनी फर्स्ट रो कंप्लीट करेंगे। ये देखिए फ्रंट साइड से फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से देखिए सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे और बैक साइड से हमने सेकंड रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये देखिए सेम प्रोसेस को हम रिपीट करते जाएंगे और बैक साइड से हमने सेकंड रो को कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से हमने सीधा बुनते जाना है। ये धागा पीछे है और इस तरीके से इन फंदों को सीधा बुनेंगे बैक साइड से। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे और देखिए फ्रंट साइड से हमने थर्ड रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है। सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे और थर्ड रो को कंप्लीट करेंगे। ये देखिए धागा अपनी साइड है और थर्ड रो को हमने इस तरीके से उल्टा बुनते हुए जाना है। ये देखिए अब देखिए बैक साइड से फोर्थ रो, पहला फंदा उतार लेंगे। बैक साइड से फोर्थ रो को हमने उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है। धागा अपनी साइड है। ये देखिए बैक साइड से हमने फोर्थ रो को उल्टा बुनना है। सेम प्रोसेस को हम रिपीट करते जाएंगे और बैक साइड से अपने फोर्थ रो कंप्लीट करेंगे।
अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो, फिफ्थ रो में हमारा सेकंड कलर आएगा, तो यहाँ पे हम सेकंड कलर को ऐड करेंगे। तो देखिए पहला फंदा बुन के उतारेंगे इस तरीके से। अब नेक्स्ट देखिए एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे बुने। नेक्स्ट देखिए जो पांचवें नंबर का फंदा है इसमें पैटर्न आएगा। तो देखिए जो सिलाई वाला फंदा है तो देखिए यहाँ से काउंट करेंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल छोड़ेंगे, थर्ड होल छोड़ेंगे, फोर्थ होल छोड़ेंगे और फिफ्थ होल में सिलाई डालेंगे। ऐसे चेन में आते हुए फिफ्थ होल में सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे। ये देखिए इस तरीके से। फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे, एक और फंदा बनाएंगे। ये देखिए फिर धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, फिर एक और मीडियम लूज फंदा बनाएंगे। ये देखिए इस तरीके से धागा पीछे ही रहेगा। नेक्स्ट हम चार फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। देखिए नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आएगा। तो देखिए जो सिलाई में फंदा है यहाँ से काउंट करेंगे तो देखिए फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल छोड़ेंगे, थर्ड होल छोड़ेंगे, फोर्थ होल छोड़ेंगे, फिफ्थ होल में हमने सिलाई डालनी है और एक मीडियम लूज फंदा बना लेना है। फिर धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर देखिए एक और मीडियम लूज फंदा बनाएंगे, फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे, एक और मीडियम लूज फंदा बनाएंगे तो उसी होल में सिलाई डालनी है और एक फंदा बना लेना है। फिर धागा पीछे रहेगा। नेक्स्ट हमने चार फंदे सीधे बुनने, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे। अब देखिए जो पांचवें नंबर का फंदा आएगा यहाँ पे पैटर्न आएगा। फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल छोड़ेंगे, थर्ड होल छोड़ेंगे, फोर्थ होल छोड़ेंगे और फिफ्थ होल में सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा, फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, फिर उसी होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे, फिर उसी होल में सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे, फिर धागा पीछे ही रहेगा, लास्ट के फंदे सीधे आ जाएंगे, एक, दो, तीन, लास्ट वाला फंदा चार। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से सिक्स रो।
पहला फंदा उतारेंगे। नेक्स्ट हम तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन। फिर देखिए एक एक्स्ट्रा फंदा और एक बुना हुआ फंदा, दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे। फिर नेक्स्ट हम दो का एक करेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा और एक बुना हुआ फंदा, दो का एक कर लेंगे। फिर एक एक्स्ट्रा फंदा, एक बुना हुआ फंदा, दो का एक करेंगे। फिर तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन। फिर नेक्स्ट हम दो का एक करेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा, एक बुना हुआ फंदा, दो का एक करेंगे। फिर दो का एक कर लेंगे, फिर दो का एक, फिर तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन। फिर नेक्स्ट पैटर्न वाले फंदे आ जाते हैं, एक एक्स्ट्रा फंदा, एक बुना हुआ फंदा, दो का एक कर लेना है। फिर दो का एक करेंगे, फिर दो का एक करेंगे। फिर लास्ट के फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, लास्ट वाला फंदा उल्टा। तो देखिए ये बैक साइड से हमारी पैटर्न की सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। अब सेवन्थ रो में हमारा फर्स्ट कलर आएगा। सेवन्थ रो को हमने पैटर्न की फर्स्ट रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब हमने इन्हीं छह सिलाइयों के पैटर्न को बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ subscribe करना ना भूलें। Thank you.